एक सबसे अच्छा दोस्त। आज का प्रेरक प्रसंग, सबसे अच्छा दोस्त। एक बार की बात है, दो दोस्त एक साथ रेगिस्तान से गुजर रहा था। जाते जाते रास्ते में दोनों के बीच एक बात को लेकर बहस हुई। उस बात को लेकर एक दोस्त ने गुस्से में आकर दूसरे दोस्त को गालों पे ज़ोर से थप्पड़ मारा। जो मार खाया उससे बहुत ही गुस्सा आया क्योंकि उसके गालों पे चोट लगी थी। उसने बिना कुछ कहे रेत पर लिखा, आज मेरा सबसे अच्छे दोस्त ने मुझे थप्पड़ मारा। फिर दोनों दोस्तों ने रेगिस्तान में चलना शुरू किया। तब तक चलते रहे जब तक दोनों को रेगिस्तान में पानी नहीं मिला। कुछ दूर चलने के बाद दोनों को एक नदी दिखी। फिर दोनों ने नहाने का फैसला लिया। दोनों दोस्त जाकर पानी में नहाने लगे। थोड़ी देर बाद जिसने थप्पड़ खाया वह पानी में फंस गया और डूबने लगा। तब दूसरे दोस्त ने उसे बचा लिया। उसने नदी से बाहर आकर एक पत्थर पर लिखा, आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मेरी जान बचाई। जिस दोस्त ने थप्पड़ मारा था उसने दूसरे दोस्त से को पूछा, मैंने तुम्हें चांटा चोट पहुंचाया तो तुमने रेत पे लिखा, और जब मैंने तुम्हें पानी में डूबते हुए बचाया तो तुमने क्यों ना एक पत्थर पर लिखा? दूसरे दोस्त ने जवाब दिया, जब तुम हमें चोट पहुंचाए तब मैंने रेत पर लिखा, क्योंकि अगर ज़ोर से हवा आई तो लिखा मिट जाएगा। जब कोई हमारे लिए कुछ अच्छा करे तो मैंने पत्थर पर लिखा, क्योंकि पत्थर में लिखे को कोई भी हवा मिटा नहीं सकती। उसके बाद दोनों दोस्त बात करते करते अपने घर चले गए। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? शिक्षा, मित्रों, अपने जीवन में जो कुछ नहीं है उसके बारे में मत सोचो, जितना कुछ है उसे लेकर खुश रहो। सदैव प्रसन्न रहिए, जो प्राप्त है पर्याप्त है।